हेलो एप्रीवन मैं डॉक्टर अजली फाटक सीनिर क्लिनिकल नूट्रिशनिस जैपुर। फ्रेंट्स आज उन बात करेंगे क्रेश डाइट के साइड इफेक्ट्स के बारे में। आज विश्व में उबेसिटी की जो प्रॉब्लम है वो दिन प्रते दिन बढ़ती ही जा रही है। और इस उबेसिटी की प्रॉब्लम का बढ़ने का में कारण है हमारी आधुनिक लाइफस्टाइल हमारे आज की जो जीवें शैली है उसके अंदर हमारा जो इटिंग पैटन है यह हमारा लॉंग टाइम तक सिटिंग वर्किंग आर्ज होते हैं उसके लावा स्लीप पैटन जो की बहुत डिस्ट्रॉब हो चुका है बहुत हेक्टिक लाइफस्टाइल है बहुत कराणन परिशान है और इस ओबेसीटी के कारणन परिशाल होने के कारण कहीं नहीं वह अन्य परिशानीों बी जो ज चुछ रहे हैं और ऑस उसमें में रूटकॉस से असे असेे है मेडे एक रटिज़न gossip nhất रिलेटेग के कारे में से उसमें चरक्डियबासित से रिलेटेड दिज़न में से मुटपी के प्रब्लेम के असे करतलह अस्पाईस्ट के प्रच्डियख़ उसमें ten गग्रिज़नлав का रवन था waiting प्रहे हैं वोई चाहते है कि कम से कम समय के अंदर ज़ए से जादा बजन कम कर पाएं और उसके लिए गोग ऐसी डाइट को फॉलो करते हैं जो कि बहुत बहुत शॉटकट पैजन्स हो और उनको हम क्रेश डाइट कहते हैं ग्राइट का पैजन्स हो arrived लेकिन इसको यह लॉंग टन तो फॉलो करते हैं आँ लॉंग तो फॉलो करने से इनके लॉत भाए प्रॉन करते हैं ऐसे डाइट्स हैं कि जसे कि लो काश डाइट्स है या लोग फाइटे वेगन डाइट पेईट्स हैं एसे जो डाइट्स हैं या जिसे हम basically crash diets कहते हैं crash diets के करण एक पर water loss के करण आपका weight reduced होता है लेकिन water loss के साथ साथ आपका muscle loss भी होता है जो की बहुती serious health problem बन जाती है उसके अलाबा भी कुछ health problems होती हैं जैसे की आप में energy level का कम होना, facial metabolic rate का होना, इम्मुनिटी का कम होना, स्किन, हेर, और नेल्स से रेलेटेड प्रॉब्लम, डाइजस्टिक रेलेटेड प्रॉब्लम, बावल मौमेंट्स कम हो जाते हैं, क्योंकि एनर्ची लेवल कम रहता है, तो नैचरली स्ट्रेस बहुत जादा होता है, और स्ट्रेस होने के कारण वापस से आपका वेड बाउंस करता है, या दुगनीकती से बढ़ता जाता है, इसके कारण वेक्ति में एक निगेटिविटी आने लग जाती है, कॉन्फिटेंस की कभी हो जाती है, तो इस ट्रेस के बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं, प्रॉब्लम्स हो सकती है, तो आपने देखा कि इस क्रैश डाइट से आपकी बॉड़ी पे कितने ज़्यादा सीरियस हेल्प से रेविटेट प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, यह जो क्रैश डाइट हैं, बेसिकली इसके अंदर, मिनरल्स, विटैमिन्स, कैल्सिंस, यह सब मातरा भग कम होती है, यह देखा जाहते हैं, यह दो up to mark होती है, और nutrition इसमें कम होने के करएंट कही ने कही आपको nutritional deficiency's भी इसके करएंच जो अजो होती है, तो अभी हमने क्रैश डाइट के back subjects के बारे में जाना, ऐसे clinical nutritionist में आपको कुछ science-based health tips देना चाहरी हो जो जिससे कि आपका जो weight loss हो वो permanent weight loss हो और वो कभी भी rebound नहीं होगा एक व्यक्ति को ideally 1500 से लेके 2000 तक किलो कलरी की per day requirement होती है और यदि वो weight loss plans के लिए जाता है तो idle weight loss जो है वो 2-3 किलो तक उसका होना चाहिए इससे ज़ादा ही weight loss होता है तो naturally कहीं नगी body के अंतरा की deficiencies होती है यदि आप weight loss process के लिए जा रहे हैं तो आपको यह चीज जरूर धहमे रखनी चाहिए कि आपका जो diet है वो proper balance room से आपको लेना है जिसमें की carbohydrate, proteins, fats, vitamins, minerals यह सभी जो nutritional elements है वो proper मात्रा में होने चाहिए उसके लिए आपको आपके आहार में साबद अनाज, दालें, फल, सबजियां, सूखे मेवे, milk और milk से related जो भी products है वो आपको आपके आहार के अंदर शामिल करने चाहिए आपको पानी बहुत अच्छे से पीना चाहिए तीन से चार लिटर तक आप पानी दिन भर में जरूर पीए क्योंकि पानी जितना आप पीएंगे बॉडी से आपके toxins जो है वो रिमूफ होगे पानी यह दिया आपसे नॉडल नहीं पीने में आता है तो आप उसको detox water के तरह भी use कर सकते हैं उसके अंदर आप कुछ herbs और spices को use कर सकते हैं जैसे आप उसके अंदर ginger डाल सकते हैं आप cinnamon डाल सकते हैं आप basil leaves को use कर सकते हैं आप black pepper use कर सकते हैं तो इस टाइब से वो जो water बनेगा वो आपके weight loss के लिए useful रहेगा inflammations भी दूर करेगा और आपको कहीं पर भी body के अंदर किसी भी प्रकार की water की deficiencies भी नहीं होगी जो कि कहीं बार fresh diet में आपको dehydration की problem होती है उसके अदावा आपके diet से चीनी और नमक इसको कम करने की कोशिश करें carbonated beverages, fast foods, processed foods, salty snacks इनको remove करने की कोशिश करें जिससे कि आपका weight loss के जो journey है वो proper और in a healthy manner हो आपको दिन भार में कम से कम एक physical activity ज़रूर करनी है जो आपको पसंद हो आप physical activity करें जिससे कि आप उसको enjoy करके कर बाएं 8-10 गुंटे की sound sleep होना जरूरी है क्योंकि यदि आप proper sleep लेते हैं तो naturally stress booster sorbon secret होते हैं और आपकी body में stress नहीं रहेगा तो weight loss की जर्नी भी आपकी proper होगी तो इस तरह से आपने देखा कि यदि आप holistic weight loss plan को पनाते हैं प्रोपर weight loss plans के लिए जाते हैं और nutritionally sound plan के लिए जाते हैं तो आपकी body से weight loss तो होगा permanent weight loss होगा किसी भी प्रकार की कोई nutritional deficiencies आपकी body में नहीं होगी और सबसे जो main thing है वो positivity और confidence होगा तो please आप crash diets के लिए नहीं जाए crash diets के जगे आप normal scientific based holistic weight loss plans को अपनाएं जो की पूरी तरह से balance right हो तो I hope आपको हमारा ही आज का वीडियो बहुर पसंद आया होगा आप उसको like कीजे आप उसको subscribe कीजे और आप उसको share कीजे till then bye bye take care कर दो